हेलो दोस्तों, अगर आप राजस्थान से हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कोरोना महामारी के कारण जिन लोगों की मृत्यु हुई है उनको सरकार द्वारा पचास हज़ार रुपये की राशि आर्थिक सहायता दी जा रही है। तो उसके लिए पहले ऑफलाइन आवेदन हुए थे, लेकिन उसमें काफ़ी समस्या हुई थी, तो अब उसके लिए ऑनलाइन आवेदन लेना शुरू हो चुके हैं। तो उसमें आपको आवेदन किस प्रकार करना है उसके बारे में संपूर्ण जानकारी देने वाला हूँ। आप घर बैठे मोबाइल से भी आवेदन कर सकते हैं और लैपटॉप से भी आवेदन कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं।
चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर देना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है S S O S S O I D. तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस हो जाएगा। आपको यहाँ पर राजस्थान सिंगल साइन ऑन के ऑप्शन पर क्लिक करना है तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा। अगर आपके पास S S O I D नहीं है तो आप रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पर क्लिक करके भी अपनी नई S S O I D create कर पाएंगे। यहाँ पर आपको जन आधार और जीमेल आईडी दोनों से आपकी S S O I D बन जाएगी। उसके लिए वीडियो के उस वीडियो को देखने के लिए वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जहां से आप वीडियो को देखकर S S O I D create करेंगे। मैंने ऑलरेडी बना रखी है, तो यहाँ से हम S S O I D password डालकर लॉगिन करेंगे। ये वाला जो आपको कैप्चा दिख रहा है वो यहाँ पर फिल कर देना है। चलिए मैं यहाँ पर फिल कर देता हूँ और लॉगिन बटन पर प्रेस कर देना है। तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर आने के बाद आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको डेस्कटॉप साइट कर देना है। तो दोस्तों, यहाँ पर अगर आपके सामने ये ऑप्शन शो नहीं हो रहे तो आप यहाँ पर अदर ऐप्स का ऑप्शन दे रखा है। यहाँ से आप ढेर सारे इसके ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे तो बहुत सारे ऐप्स खुल के आ जाएंगे। लेकिन आपको यहाँ पर इंफॉर्मेशन ये वाला डी एम आई एस का जो लोगो दिख रहा है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप एक सर्च का आइकन भी है, जहाँ से आप इसके ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और इसमें डी एम आई एस लिखेंगे तो भी यहाँ पर शो हो जाएगा। तो कुछ इस तरह का पोर्टल खुलेगा आपके सामने। यहाँ पर आपको सेंड एनीवे के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो कुछ इस तरह की यह साइट आपके सामने आ जाएगी आपदा प्रबंधक की। तो यहाँ पर आने के बाद आपको ऑनलाइन अनुरोध का ऑप्शन मिल जाएगा सेकंड नंबर पे। इसको आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन मिल रहे हैं, जिसमें आपको राहत सहायता अनुरोध के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्या आपके पास जन आधार अभी स्वीकृति है या नहीं? अगर आप राजस्थान से हैं तो आपके पास ज़रूर होगा ये, और ये केवल राजस्थान के लिए ही है। यहाँ आप हाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपसे दो ऑप्शन आएंगे। पहला है जन आधार आईडी के साथ खोजें, तो आप इसके ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जन आधार नंबर दर्ज कर देना है। जो व्यक्तिगत जो परिवार पहचान संख्या होती है वो यहाँ पर फिल करने के बाद विवरण प्राप्त करें के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। चलिए मैं यहाँ, यहाँ पर फिल कर देता हूँ। जैसे आप विवरण प्राप्त करें के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको डेट्स, आपके जो भी जन आधार कार्ड में सदस्य हैं उनके नाम यहाँ पर शो हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप बेटर रहेगा कि आप मुखिया को ही सिलेक्ट करें, ताकि अगर मुखिया की मौत हो चुकी है तो फिर अदर को सिलेक्ट कर सकते हैं सदस्य को, लेकिन मुखिया को आप सेलेक्ट करेंगे तो उसमें बैंक डिटेल्स वगैरह है जो पहले से फिल हो रखी है उसी में आपको सहायता राशि मिल जाएगी और बहुत सारा डाटा आपको फिलअप करने की ज़रूरत नहीं होगी। तो जैसे आप सेलेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर ये फॉर्म खुल के आ चुका है। मैं आपको यहाँ पर थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको आपदा सेलेक्ट करनी है फर्स्ट में। आपदा में यहाँ पर कोरोना महामारी आप सेलेक्ट करेंगे। यहाँ स्कीम, तो हमें अनुग्रह सहायता राशि चाहिए तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको कैटेगरी चुननी है। तो यहाँ पर मृतक व्यक्तियों के परिवार को अनुग्रह राशि या फिर कोरोना से मृतक के परिवार को अनुग्रह राशि। तो यहाँ पर कोरोना से मृतक के परिवार को अनुग्रह राशि के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर उप स्कीम कैटेगरी में आप डालेंगे कोरोना से मृत्यु और यहाँ पर आप मात्रा डालेंगे तो एक सदस्य की हुई है तो यहाँ पर जैसे आप एक डालेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक डालने के बाद यहाँ पर पचास हज़ार रुपये की सहायता राशि आ चुकी है। जो ये सहायता राशि है वो पचास हज़ार रुपये की मिलने वाली है। यहाँ पर आपको आपदा की दिनांक डाल देनी है, जो भी है आप कैलेंडर से सेलेक्ट कर डालेंगे। और दिनांक डालने के बाद यहाँ पर प्राकृतिक आपदा का विवरण, आपदा का क्षेत्र यानी आपको किस क्षेत्र में है जो आपका क्षेत्र डालना है। यहाँ पर प्रार्थी के साथ यहाँ पर आपको जो नॉमिनी है अनुग्रह सहायता राशि किसको चाहिए वो उसका नाम डालेंगे, वैवाहिक स्थिति आयु वगैरह डालने के बाद जो संलग्न प्रपत्र है जिसमें आप मृत्यु प्रमाण पत्र वगैरह अपलोड करेंगे, जो कोविड से जो रिपोर्ट है, जन आधार है, आधार कार्ड है, राशन कार्ड है, जन आधार जो और जो फॉर्म है उसको ऑफलाइन फिल करके यहाँ पर अपलोड कर देंगे। यहाँ पर लेस देन एक एम बी शो हो रहा है। यहाँ पर जो परिवार का जो विवरण है ऑटोमेटिक आ जाएगा, मुखिया का मोबाइल नंबर वगैरह और जो बैंक अकाउंट है वो सारा डिटेल यहाँ पर ऑटोमेटिक फिल होके आ जाएगा। यहाँ पर आपको प्रार्थी का पता में डिस्ट्रिक्ट ऑटोमेटिक सेलेक्ट होगा। यहाँ से आप जो आपकी तहसील है उसको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आपको ग्रामीण क्षेत्र से है या शहरी क्षेत्र से, तो ग्रामीण से है तो ग्रामीण से सिलेक्ट करेंगे और शहरी है तो शहरी से सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपको पंचायत समिति चुन लेना है और जैसे जैसे आप ऑप्शन बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे नए ऑप्शन आते रहेंगे। आप कौन सी पंचायत से हैं, यहाँ पर आपको पंचायत का नाम डाल देना है। अब आपको आपका रेवेन्यू विलेज शो हो जाएगा। यहाँ पर आपको जो भी रेवेन्यू विलेज है वो यहाँ पर आप फिल कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको पता डाल देना है जो भी आपका। यहाँ पर आप आपदा का क्षेत्र व प्रार्थी का पता एक हो तो यहाँ पर आप टिक करेंगे, यहाँ पर पूरा डेटा ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। यहाँ पर आपको आवेदन अग्रेषित यानी ये जो आप आवेदन भर रहे हैं वो सीधा पटवारी के पास भेजा जाएगा। यहाँ पर आपको डालना है डेथ सर्टिफिकेट, यहाँ पर आपको अपलोड कर देना है और अदर डॉक्यूमेंट में यहाँ पर आपको अपलोड कर देना है, जिसमें आपके आधार कार्ड, राशन कार्ड और covid 19 की रिपोर्ट, पॉजिटिव रिपोर्ट, वो सब यहाँ पर आपको अपलोड कर देना है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक व शेयर ज़रूर करें और फिर आपको अंत में अनुरोध करना के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो ये आपकी रिक्वेस्ट वहाँ पर भेज दी जाएगी। फ़िलहाल मुझे ये फॉर्म फिलअप नहीं करना है, मैं आपकी सहायता के लिए ये वीडियो बनाया है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं।